विसम्मिल लाइ रॉक्माइन दिरॉहीम विवेवर्स वेवर्स वेवर्स अपने इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम different text को किस तरह से concatenate कर सकते हैं और इसके साथ साथ हम देखेंगे क्या directly हम अपने numbers को भी वैसे ही echo करवा सकते हैं क्या हम basic calculations perform कर सकते हैं directly PHP के अंदर हम इस वीडियो में देखने वाले हैं विवर्स अपने previous वीडियो में हमने जो फाइल बनाई थी हम उसी को use कर रहे हैं right now विवर्स सबसे पहले हम बात करते हैं concatenation की concatenation का मतलब है दो values को आपस में जोड़ना joint करना right now आप देख रहे हैं विवर्स के हमारे पास दो strings हैं या दो text की lines लिखी हुए it's a test message it's another statement कि दो हमारे पास lines आरे लेकिन यह दोनों हमारे पास अगर हम output की बात करना तो एक ही line में सीध में हमें नज़र आ रही है विवर्स हम यहां पर जितनी मर्जी spaces एड़ कर दें जैसके मैं previously बता चुका हूँ इसका impact आपके output पर नहीं होने वारा क्योंके white space को PHP ignore कर देता है तो हम किस तरहां से new line insert कर सकते हैं विवर्स हमें new line insert करने के लिए जो है वो बी आर का tag यूज करना होगा जो कि एक HTML का tag है अब बी आर का tag यूज करने के लिए अगर आप PHP के अंदर HTML यूज करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं विवर्स आप देख रहे हैं कि यहां से PHP का opening tag start हो चुका है और यहां पर PHP का closing tag है लगर इसके दरम्यान में कहीं पर हमें PHP यूज करनी है तो हम किस तरह से कर सकते हैं यह हम देखते हैं इस statement के end पर लगाता हूं जहां पर यह statement end हो रही है और मैं इसे save करता हूं और save करने के बाद इस page को reload करके देखता हूं तो देखिए हमारे पास syntax error आ रहा है यह एक error generate कर दिया इसने BR का tag वैसे काम नहीं किया जैसे कि करना चाहिए था अब मुझे क्या करना चाहिए विवर्ज एक्चुली मेरे पास multiple ways हैं first of all मैं इस BR के tag को यहां से control x की मदद से cut करता हूं और इसे अपने इस message के साथ join कर देता हूं अपने इस text string के साथ join कर देता हूं ऐसा करने से विवर्ज यह जो मेरा portion है जो HTML है यह read कर लिजाएगी अगर मैं से save करूँ और reload करूँ तो देखिए कि अब दूसरी line जो हमारे पास second line के ओपर आ रही है ऐसा क्यों कर मुमकिन हुआ क्योंकि विवर्ज आप देख रहे है इस a test message यह हमारे पास लिखावा नजर आ रहा है और फिर बी आर बी आर का मतलब है line break आप जानते हैं HTML के अंदर हम एक नई line insert करने के लिए बी आर का tag यूज करते हैं तो मैं बी आर का tag या तो अपने इस double statement generate करता हूँ echo और फिर double quotation mark के अंदर यहां पर इस BR के tag को paste कर देता हूँ अब भी अगर मैं इसे save करूँ और इस page को reload करूँ तो आप देखेंगे कि हमारे पास error आ रहा है और error क्यों आ रहा है क्योंकि अब की बार हमने इस statement के end पर semi colon यानि statement terminator नहीं लगाया तो हम save करते है इसे और reload करते हैं तो आप देखें कि result वैसे ही आ रहा है हमारे पास new line generate होगी है यहां पर इविवर्स यह जो text है hello welcome to the test plus यह कुछ confusion create कर रहा है इसलिए में delete कर देता हूँ ताकि हम सिफ PHP पर concentrate कर सके तो अब देखेंगे it's a test message it's another test message it means कि जब भी हमें अपने PHP के अंदर जो तो PHP के tag से बाहराना होगा PHP के tag को close करके HTML insert करनी होगी या फिर अगर हम PHP के tag के अंदर ही इसे use करना चाहते है तो फिर हम echo के साथ इसे use करेंगे दूसरी चीज़ हमने लेखने विवर्स concatenation concatenation का मतलब है दो texts को आपस में join करना जोडना for example it's another statement इसके बाद मैं कुछ text जोड text यह text मैंने लिखा वीवर्स यह अब दू text हो चुके हैं और इन दोनों को मैं join करना चाहूं तो simply इनके दरमियान अगर मैं period का sign लगा दूँ तो हमारे यह दोनों text जोए हो join हो जाएंगे तो मैं यहाँ पर simple यह full stop यह period का symbol लगा देता हूं और save करता हूं इसे और मैं से reload क तो देखी वीवर्स हम अपने texts को इस तरह से concatenate कर सकते हैं अगर मैं इसके साथ मजीद concatenation करना चाहूं तो मजीद concatenation कर सकता हूं simply मजीद text टाइप करके यहाँ पर और इस से पहले भी मैं यहाँ पर space कुछ create कर देता हूं और save करने के बाद मैं इसे reload करता हूं page को तो आ लेकिन मैं इसलिए यूज़ करूं क्योंकि आगे चलके हम dynamically इसे text को आपस में join करने वाले हैं variables की मदद से विवर्स मैं यहाँ पर एक नया PHP block generate करता हूं और यहाँ पर मैं PHP का closing tag लगा रेता हूं अब यहाँ पर मैं कुछ numbers यूज़ करता हूं for example मैं कहता हूं five plus six और मैं इसे save करके अगर page को load करूं मेरे पास कुछ output नहीं आरा क्यों output नहीं आरा क्योंकि मैंने इसके साथ echo का word नहीं लगाया अब मैं इन PHP blocks के दर्मयान में कहीं पर भी HTML इंसर्ट कर सकता हूं directly क्योंकि यहाँ पर हमारा previous PHP का block close हो रहा है यहाँ पर नया PHP block start हो रहा है इसके दर्मयान अगर मैं HTML start use करना चाहूं तो मैं फ्रीली इसे यूज कर सकता हूं मुझे echo वगरा यूज करने की शुरूरत नहीं जैसा कि मैंने यहाँ पर किया क्योंकि उस वक्त हम PHP block के अंदर HTML को embed कर रहे थे लेकिन अब जब यहाँ पर PHP application को for example यूज करना चाहें या division को यूज करना चाहें या subtraction को यूज करना चाहें तो मुख्लिफ जो operations इसको perform कर सकते हैं तमाम mathematical operation डारेक्टली यह support करता है आपका web browser, sorry आपका web server वेवर्स आपने देखा कि हम किस तरह से dynamically text को concatenate कर सकते हैं प्लस हम new lines किस तरह से create कर सकते हैं वेवर्स मज़ीद आगे बढ़ने से पहले मैं यह ज़रूरी समझता हूं कि आपको PHP की operational trail समझा दूं कि PHP की working होती किस तरह से तो अपनी next video में हम PHP की operational trail को discuss करेंगे